क्वेश्चन नंबर नाइन देखिए बच्चों, construct a rectangle A B C D whose diagonal B D seven centimetre है and the angle between them is fifty degree है, ठीक है। तो बेसिकली हमें एक डायगोनल दी गई है और रेक्टेंगल के अंदर दो डायगोनल होती हैं। क्वेश्चन नंबर नाइन हमारा उसी तरीके से जिस तरीके से हमने एक क्वेश्चन किया था ना, आ, कौन सा क्वेश्चन था, क्वेश्चन नंबर सिक्स था पैरेललोग्राम वाला। तो जब इस टाइप के क्वेश्चन आते हैं, जब आपको डायगोनल्स दी जाती हैं और उनके बीच का एंगल दिया जाता है, तो एंगल जो बीच का दिया जाता है उस पर ज़्यादा टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है कि कितना है कितना नहीं है, ठीक है। आप जो है डायगोनल्स जो आपको दी गई हैं उसको यूज़ करके आप बना सकते हैं। कैसे देखिए, सबसे पहले हम यहाँ पे करेंगे, एक छोटा सा बना लेते हैं रफ में, ठीक है। इस तरीके से हमने बना लिया, ठीक है। ए बी सी डी, आपको डायगोनल दी गई है बी डी, ये आपको दी गई है, कितनी है ये, सेवन सेंटीमीटर है, सेवन सेंटीमीटर। तो आप यहाँ पे ये लिख दीजिए let A B C D is a rectangle, और ये बना के आप दिखा भी सकते हो, ठीक है। पेपर में ये बना के आप दिखा देना कि भाई मैंने ये बनाया है। Let A B C D is rectangle और ए सी बराबर है बी डी बराबर है सेवन सेंटीमीटर। इसका रीज़न क्या है, diagonals of a rectangle are equal, ठीक है, ये इसका रीज़न है बेसिकली। तो ये अगर ये हमारी इतनी है सेवन, तो ये जो हमारी ऐसे जाएगी, ये भी हमारी सेवन हो जाएगी। इनके पीछे कोई एक एंगल दे रखा है, वो है हमारा फिफ्टी डिग्री, उस पर उस पर ध्यान मत दो ज़्यादा, ठीक है। ये इस तरीके से है। तो देखिए बच्चों, यहाँ पे लिख लेते हैं स्टेप्स ऑफ कंस्ट्रक्शन। मैं आपको बताऊंगा लिखना कैसे है आपको, बहुत ईजी क्वेश्चन है। स्टेप्स ऑफ कंस्ट्रक्शन, ये देखिए आपको क्या करना है। स्टेप्स ऑफ कंस्ट्रक्शन हम यहाँ पे करेंगे। इससे पहले हमने क्वेश्चन नंबर एट किया था, उसमें क्या था, हमें हमें उसमें ए बी दी गई थी और एक डायगोनल दी गई डायगोनल दी गई थी, ठीक है। इसमें आप क्या करेंगे, देखिए सबसे पहले आप क्या करेंगे, मान लीजिए यहाँ पर जो है आपने, मैं यहाँ पे बना रहा हूँ, यहाँ पे आपने बनाई ए सी, क्योंकि आपको ए बी नहीं पता कितनी है, तो आपने ए सी बना ली, ए सी थोड़ा छोटा बना लेते हैं कहीं आए ना बाद में, ठीक है। तो आपने ए सी बना ली, ये है आपकी सेवन सेंटीमीटर, कितनी है, सेवन सेंटीमीटर। तो यहाँ पे हम लिख देंगे ड्रॉ अ लाइन सेगमेंट, ठीक है, या सिंपल आप ऐसे भी लिख सकते हो ड्रॉ ए सी, है ना, ऐसे भी कर सकते हो, draw A C equals to seven centimetre, या फिर जैसे मैंने लिखा आप वैसे लिख देना। ये ए सी हमारी कितनी हो गई बच्चों, ये हो गई हमारी सेवन सेंटीमीटर, ये आपको हो गया, ठीक है। आप देखिए ए सी हमारी सेवन सेंटीमीटर है और रेक्टेंगल है ना, तो रेक्टेंगल की जो दोनों डायगोनल्स हैं जहाँ पे वो मीट करती हैं, मतलब जहाँ पे जैसे एक डायगोनल ऐसे आएगी, मतलब कि ये वाला पॉइंट, ये जो पॉइंट है ना, ये बेसिकली एकदम बिल्कुल बीचों बीच में होता है। तो जैसे हमने क्वेश्चन नंबर सिक्स किया था ना, उसी टाइप का हमारा क्वेश्चन है, ठीक है। ये आपने बना दिया बच्चों। अब देखिए मैं आपको एक चीज़ बताता हूँ, यहाँ पे आपको क्या करना है।
बहुत सारे तरीके हैं इसके। तो बेसिकली, अब आप यहाँ से यहाँ पे लगाएंगे आर्क, इससे सेवन सेंटीमीटर है तो सेवन सेंटीमीटर से थोड़ा सा ज़्यादा ले लो, थ्री पॉइंट फाइव से थोड़ी सी ज़्यादा ले लो। ये तो बिल्कुल वैसे ही क्वेश्चन बन गया हमारा, उसमें भी ऐसी था क्वेश्चन नंबर कौन सा, ये नाइन है ना, हाँ इसमें भी सेवन सेंटीमीटर दिया हुआ है, ठीक है। चलिए तो क्या करेंगे आप, सेवन सेंटीमीटर से ज़्यादा ले लेंगे radius, three sorry not seven centimetre, आप क्या करेंगे थ्री पॉइंट फाइव से ज़्यादा ले लेंगे रेडियस, क्योंकि सेवन सेंटीमीटर पूरी डायगोनल है, उसका आधा कर दीजिए। हमें जब भी लाइन का मिड पॉइंट निकालना होता है तो इसी तरीके से निकालते हैं। अगर हमारी एक लाइन है वो पाँच सेंटीमीटर की है, फॉर एग्जांपल आपकी लाइन पाँच सेंटीमीटर की है, तो आप क्या करेंगे टू पॉइंट फाइव से ज़्यादा ले लेंगे रेडियस, और यहाँ पे रखेंगे एक कट यहाँ लगाएंगे, यहाँ रखेंगे और एक सॉरी यहाँ पे रखा एक कट यहाँ और एक कट यहाँ, फिर यहाँ पे रख के इसको ऐसे कर देंगे। अब ये जो लाइन ऐसे आएगी ना, तो ये जो पॉइंट बनेगा ये मिड पॉइंट बनता है, ये मिड पॉइंट बनता है, ठीक है, इस तरीके से होता है ये। तो एक काम करते हैं, अरे मैंने ये क्यों रब कर दिया, कोई बात नहीं, हम जो है पहले ए सी बनाते हैं दोबारा से। ए सी कितनी है ये, सेवन सेंटीमीटर, ये हमने लिख दिया सेवन सेंटीमीटर है, ठीक है ना, ये सेवन सेंटीमीटर। अभी मैं क्या कर रहा हूँ, अभी मैं यहाँ पे लिखूंगा, देखिए take radius, take radius more than three point five centimetre and draw an arc, ठीक है, ड्रॉ एन आर्क चलो यहाँ पे लिख दो ड्रॉ टू आर्क लिख दो, draw two arcs from A, ठीक है। तो यहाँ पे हमने रखा और हमने एक आर्क यहाँ पे लगा दिया, एक आर्क हमने ऐसे लगा दिया, ठीक है। यहाँ का आर्क आएगा कैसे, वैसे यहाँ रखूँगा, मान लो मैंने ऐसे रखा, ये ऐसे ऐसे आएगा, तो ऐसे आर्क लगा दिया यहाँ पे, ठीक है। इसको थोड़ा यहाँ लगाने की कोशिश करता हूँ, बीचों बीच में मैंने आपको ऐसे करके आपको एक आर्क ऐसे लगा देना, उम्मीद है कि आपको दिख रहा होगा बच्चों, ठीक है। ये आपने आर्क लगा दिया। अब क्या करेंगे, अब तीसरा पॉइंट लिखेंगे, अब हमें सी से लगाना है, ठीक है। तो विद सेम रेडियस है ना, सेम रेडियस जो हमने पहले ली थी, क्या थी, ये थी हमारी थ्री पॉइंट फाइव सेंटीमीटर से ज़्यादा हो, ये तो ये ज़्यादा का साइन है, ठीक है। And with same radius draw two arcs from C, ठीक है।
Draw two arc from C to cut previous arc, to cut previous arcs at, किस पॉइंट पे कट करवाने हैं हम, कोई भी नाम डाल देंगे, एट एक्स एंड वाई डाल दो अभी, एट एक्स एंड वाई, ठीक है। तो हम यहाँ पे करेंगे, तो यहाँ से हमने कट किया, मान लीजिए ये आ गया, ये हमारा पॉइंट डाल दो इसको एक्स, यहाँ पे कट किया, मान लीजिए ऐसे ये पॉइंट डालता हूँ अपना वाई। एक्स वाई क्यों, मैंने आपको पहले भी बताया था, क्योंकि यहाँ पे डी आएगा कहीं ना कहीं, यहाँ पे क्या आएगा, कहीं ना कहीं डी आएगा, राइट। तो हमने एक्स वाई ले लिया इस तरीके से। अब देखिए फोर्थ पॉइंट हम, हम क्या लिखेंगे, अब आपको क्या लिखना है, अब यहाँ पे जो एक लाइन बनेगी ना बेसिकली, एक काम करो इसको ज्वाइन कर देंगे, ज्वाइन एक्स और वाई, ज्वाइन एक्स वाई। आपने क्या करा, ये एक्स वाई को ज्वाइन कर दिया। ये कैसा आ रहा है थोड़ा, आ, मैं इसको एडजस्ट कर लूँगा अपने अकॉर्डिंग, क्योंकि मैं रफ में बना रहा हूँ। ये लीजिए, यहाँ पे मेरा, यहाँ पे आ गया था मेरा वाई, ठीक है, एक्स वाई, मैंने इसको ज्वाइन कर दिया। अब ज्वाइन करने के बाद बच्चों आपको क्या करना है मैं आपको बताता हूँ। अब हम देखिए यहाँ पे मेरी जो लाइन बनेगी ना वो बनेगी मेरी डी बी, बी डी बोलो या डी बी बोलो एक ही बात है, ये बनेगी, वो भी हमारी सेवन सेंटीमीटर है, क्योंकि यहाँ पे हम बता चुके हैं क्यों सेवन सेंटीमीटर है। तो ये जो ओ पॉइंट है ना बच्चों, ये पॉइंट बना है मिड पॉइंट ए सी का भी, और यहाँ पे जो बनेगी ना उसका भी मिड पॉइंट बनेगा बेसिकली। तो आपको क्या करना है, सात सेंटीमीटर है, इसका आधा कितना होता है थ्री पॉइंट फाइव। तो आपको ओ पे रखनी है कंपास, रेडियस है थ्री पॉइंट फाइव, और आपको एक आर्क लगानी है यहाँ पर, मतलब यहाँ पर एक, एक आर्क लगानी है, उसका नाम दे देना आप डी, और यहीं से आपको एक आर्क लगानी है, मान लो इसको थोड़ा, मान लो इसको यहाँ पे लगा देते हैं, हाँ, हाँ, थोड़ा इसको सही कर देते हैं, मान लीजिए वो आपने यहाँ पे आर्क लगा दी, उसका नाम दे दिया आपने, क्या नाम दे दिया, बी, ठीक है। ये रहा आपका क्या था यहाँ पे, ये, आ, ये था आपका वाई, ठीक है, उसका नाम दे दिया आपने बी। तो उसको लिखेंगे कैसे, देखिए इसको कैसे लिखेंगे, हम बोलेंगे, आ, take radius three point five centimetre and draw two arcs from O, ठीक है, to cut X Y, X Y को कट करने के लिए एट डी एंड सी, या सी एंड डी लिखो या डी एंड सी लिखो, एक ही बात है, ऐसे आपको लिख देना है। इसके बाद आपको क्या करना है, अब ये जो है ना ये लाइन ऑब्वियसली बात है, अब ये लाइन है, अब यहाँ पे जो लाइन आएगी ऐसे ये, और यहाँ पे जो लाइन आएगी आपकी ऐसे ज्वाइन होंगी, उसी तरीके से आपकी ये लाइन ज्वाइन होगी और आपकी ये लाइन ज्वाइन होगी, ये लाइन आपकी क्या हो जाएंगी, ऐसे ज्वाइन हो जाएंगी। तो ये आपका बिल्कुल मतलब अच्छा बनेगा, ये आपका बिल्कुल रेक्टेंगल की तरह ही बनेगा। फॉर एग्जांपल ये आपका नाइन्टी होगा, ये आपका नाइन्टी होगा, आपका नाइन्टी होके सब बन जाएगा, ठीक है ना। आपका angle A, angle B, angle C, ये आपका सी पॉइंट हो गया, ये एंगल सी है, ए, ये आपका बी ये रहा, ये बी पॉइंट है, ये रहा सी, ये रहा डी, ये रहा ए बी सी डी, ठीक है। तो यहाँ पे आप लिख देंगे पाँच पॉइंट हो गए, तो उसके बाद आप लिख देंगे यहाँ पे, इसको ऐसे बना देते हैं, इसके बाद आप यहाँ पे लिख दोगे हैंस, नहीं पाँच के बाद आप सिक्स पॉइंट लिखोगे, ज्वाइन, क्या क्या ज्वाइन किया बच्चों आपने, आपने ए डी को ज्वाइन किया है, ए डी डी सी कॉमा आपने डी सी को ज्वाइन किया है, डी सी आपने सी बी को ज्वाइन किया है एंड आपने ए बी को ज्वाइन किया है, ठीक है। Hence A B C D is the required rectangle आपका हो जाएगा, ठीक है। चलिए, तो ये क्वेश्चन हमारा हो गया कंप्लीट।